Hello and welcome to Jwalpa Coaching Classes. तो बेटा इस वीडियो में हम EMI electromagnetic induction के कुछ क्वेश्चंस करेंगे, कुछ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है, और कुछ अच्छे क्वेश्चंस करेंगे। तो आपका काम क्या है? आपका काम है इन क्वेश्चंस को पहले अपने आप से अटेम्प्ट करना। हो जाएंगे तो अच्छी बात है, अगर नहीं होंगे तो आप क्या करोगे, इस वीडियो को देखोगे, ठीक है। तो चलो एक एक करके क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्या रहा क्वेश्चन में, a uniform magnetic field exist normal to the plane of the paper over a small region of space. A rectangular loop of wire is slowly moved with a uniform velocity across the field as shown in the figure. Draw the graph showing the variation of magnetic flux linked with the loop and induced EMF in the coil. चलो देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन में। क्वेश्चन में क्या रहा है बेटा कि हमारे पास क्या है, एक मैग्नेटिक फील्ड है और इस तरीके से जो क्रॉस वाला है ये क्या है, किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका डायरेक्शन क्या है, इनवर्ड है, ठीक है। अब इसमें हम क्या कर रहे हैं, एक रेक्टेंगुलर लूप को लेके जा रहे हैं, ठीक है। तो पहले देखो आधा पार्ट बाहर है और आधा मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है। इसको मूव कराते हुए ले गए और पूरा का पूरा मैग्नेटिक फील्ड में आ गया और उसके बाद इस तरफ लेके गए और ये पूरा का पूरा मैग्नेटिक फील्ड से बाहर हो गया, ठीक है। तो इसको मूव करवाया जा रहा है बेटे we velocity से। किस वेलोसिटी से मूव कर रहे हैं बेटा, इसको मूव कर रहे हैं we velocity से, ठीक है। तो जब जैसे ही ये रेक्टेंगुलर वायर, ये रेक्टेंगुलर लूप इस मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करेगा, ठीक है, तो फ्लक्स चेंज होने की वजह से इसमें क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा। तो हमें यही पूछा हुआ है मैग्नेटिक फील्ड, अ, फ्लक्स, अच्छा यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, फ्लक्स है, magnetic flux linked with the loop, ठीक है। और हमें क्या बनाना है, ग्राफ बनाना है मैग्नेटिक फ्लक्स और किसके बीच का, टाइम के बीच का ग्राफ बनाना है, ठीक है। तो बनाते हैं, चलो। तो ए पार्ट मैं यहाँ पे बना लेता हूँ। तो पहले एक्सेस बना लेते हैं, ये हमने एक्सेस बना ली, ठीक है, और एक ही, ठीक है। तो यहाँ पे हम फ्लक्स को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है, और इस साइड में, अ, इस साइड में हम टाइम को लिखेंगे, किसको लिखेंगे, टाइम को, ठीक है। अब देखो अब क्या है, जैसे ही हम इस मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करते हैं तो जो ये पूरा का पूरा लूप है वो धीरे-धीरे मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करने लगता है और इसके through magnetic field lines change होती जाती हैं, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस चेंज होती जाएंगी तो जिसकी वजह से क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता जाएगा। अच्छा, इसको मूव करवा रहे हैं एक कांस्टेंट वेलोसिटी से, तो क्या होगा कि जैसे जैसे इसमें एंटर करेगा वैसे वैसे मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता जाएगा, चेंज होता जाएगा, देखो इस तरीके से, ठीक है। तो ये स्ट्रेट लाइन है, चेंज होता जा रहा है। अच्छा, ये वो कंडीशन आ गई यहाँ पे, इस ये, ये वो पॉइंट आ गया जहाँ पे ये पूरा का पूरा जो लूप है, ये रेक्टेंगुलर लूप है, ये मैग्नेटिक फील्ड में एंटर कर चुका है। अब यहाँ से लेके यहाँ तक मूव करता हुआ जाएगा तो इसके थ्रू, इसके थ्रू फ्लक्स चेंज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कांस्टेंट है और आप उसी मैग्नेटिक फील्ड में उस रेक्टेंगुलर लूप को मूव करवा रहे हो, तो कुछ पार्ट तक, कुछ देरी तक इसके थ्रू फ्लक्स चेंज नहीं होगा, सेम रहेगा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद जैसे ही ये इस मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकलने लगेगा तो मैग्नेटिक फील्ड, अ, मैग्नेटिक फ्लक्स कम होता जाएगा और कम होता होता जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड से बाहर आ जाएगा तो अल्टीमेटली, अ, फ्लक्स कितना हो जाएगा, जीरो। तो क्या होगा कि जैसे ही आप बाहर की तरफ लेके आओगे तो फ्लक्स कम होने लगेगा, ठीक है, तो फ्लक्स कम होने लगेगा और कम होता जाएगा, कम होता जाएगा और फाइनली जाके क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बता रहा है कि जैसे जैसे आप मैग्नेटिक, अ, फील्ड में, अ, रेक्टेंगुलर लूप को लेके एंटर कर रहे हो तो क्या हो रहा है, फ्लक्स कांस्टेंट रेट से इंक्रीज हो रहा है। क्यों हो रहा है इंक्रीज? क्योंकि भैया कांस्टेंट वेलोसिटी कांस्टेंट है। अच्छा, उसके बाद ये वाला पार्ट बता रहा है कि फ्लक्स क्या है, कांस्टेंट हो गया। क्यों कांस्टेंट हो गया? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट था और जो उसका एरिया था वो भी कांस्टेंट था, तो दोनों में से कोई भी चीज़ चेंज नहीं हो रही थी। अब ये कौन सा पॉइंट है? ये वो पॉइंट है जहाँ पे ये लूप है, लूप से, अ, ये जो मैग्नेटिक फील्ड से बाहर आ रहा है, ये रेक्टेंगुलर लूप, ठीक है। जैसे मैग्नेटिक फील्ड से बाहर आएगा ये रेक्टेंगुलर लूप तो क्या हो जाएगा, फ्लक्स कम होता जाएगा, कम होता जाएगा और अल्टीमेटली क्या होता जाएगा, अल्टीमेटली जीरो हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा बेटे, जीरो हो जाएगा, ठीक है, ये, ठीक है। तो हमने बनाया मैग्नेटिक फ्लक्स और टाइम के बीच का ग्राफ। अब दूसरा क्या बनाना है, दूसरा बनाना है हमें इंड्यूस्ड ईएमएफ और टाइम के बीच का ग्राफ। तो यहाँ पे बना लेते हैं इंड्यूस्ड ईएमएफ और टाइम के बीच का ग्राफ। अब जरा ध्यान से देखो, हम देखो आपने पढ़ा कि E is equals to होता है minus D phi by D T, ये होता है ना, आपने ये तो पढ़ा है, minus D phi by D T होता है, आपने पढ़ा हुआ, ठीक है। तो क्या होगा कि इस वाले पार्ट में क्या होगा, जब यहाँ से लेके यहाँ तक एंटर कर रहा है तो ईएमएफ आएगा और वो ईएमएफ नेगेटिव होने के, ये देखो यहाँ पे नेगेटिव साइन लगने की वजह से वो ईएमएफ क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। और rate of change of flux क्या कहलाता है, ईएमएफ, ठीक है। तो ये ईएमएफ क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा और इसकी वैल्यू कुछ ऐसी आ जाएगी, ये आएगी, ये, ये है माइनस ई, ये क्या है, ये है माइनस ई, ठीक है। और ये वाला टाइम वाला एक्सेस है, ठीक है। अब क्या होगा, ये वाला जो पार्ट है यहाँ पे तो फ्लक्स चेंज ही नहीं हो रहा, इस वाले पार्ट में फ्लक्स चेंज नहीं हो रहा, तो फ्लक्स चेंज नहीं होगा तो इस वाले पार्ट में क्या होगा, ईएमएफ जीरो होगा। तो इस वाले पार्ट में हम ग्राफ बनाएंगे नहीं, ईएमएफ जीरो। अच्छा, इस वाले पार्ट में क्या हो जाएगा, फ्लक्स घटता जाएगा, तो ये फ्लक्स डिक्रीज होता जा रहा है, डिक्रीज हो रहा है, साथ में नेगेटिव साइन लगा हुआ है, इसका मतलब ईएमएफ कैसा हो जाएगा, ईएमएफ हो जाएगा बेटा इस तरीके से पॉजिटिव इसको, ठीक है, इस तरीके, ठीक है। तो हमारे पास जो ग्राफ बनेगा वो इस तरीके से बनेगा, किसका, इंड्यूस ईएमएफ और टाइम के बीच का ग्राफ ऐसा, और मैग्नेटिक फ्लक्स और टाइम के बीच का ग्राफ ऐसा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इसको हटा देते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, when primary coil P is moved toward secondary coil. ये प्राइमरी कॉइल है P जो कि मूव करवा रहे हैं सेकेंडरी कॉइल की तरफ, as shown in the, uh, figure. The galvanometer shows deflection. तो ये जो गैल्वेनोमीटर है ये डिफ्लेक्शन शो करता है। What can be done to have a larger deflection, मतलब क्या करा जाए कि इसमें जो डिफ्लेक्शन है वो ज़्यादा हो जाए, ठीक है, with the same battery, battery same है, ठीक है। तो क्या कह रहे हैं क्वेश्चन में कि हमारे पास बेटा ये क्या है, यहाँ पे एक सेकेंडरी कॉइल है और यहाँ क्या है हमारे पास एक प्राइमरी कॉइल है। इस प्राइमरी कॉइल को हम इस सेकेंडरी कॉइल की तरफ मूव करवा रहे हैं तो ये गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन शो कर रहा है। तो पूछ रहे हैं कि हम क्या करें यहाँ पे, हम ऐसा क्या करें कि जो ये गैल्वेनोमीटर है ये लार्जर डिफ्लेक्शन शो करे। बात समझ रहे हो क्या कह रहा है कि ये जो ये गैल्वेनोमीटर है ये लार्जर डिफ्लेक्शन शो करे। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए देखो ऐसा एक्चुअल में यूँ हो रहा है क्योंकि जैसे यहाँ से बैटरी, अ, मतलब से करंट आ रही है तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे ये जो कॉइल है इसके यहाँ पे टर्मिनल्स, अ, नॉर्थ पोल और साउथ पोल जनरेट हो जा रहे हैं, तो इनकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बन रही होंगी इस तरीके से। ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो क्या होगा, वो इस वाली कॉइल्स के थ्रू भी पास होंगी। तो जैसे जैसे हम इसके पास में लेके जाएँगे वैसे वैसे इसके इसमें भी क्या होता जाएगा, इंड्यूस ईएमएफ आएगा, इंड्यूस ईएमएफ आने की वजह से इंड्यूस करंट आएगा और ये गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन शो करेगा। लेकिन अगर हम क्या करें, अगर इसके मोशन को बहुत फास्ट कर दें, क्या कर दें, बहुत फास्ट, तो बहुत फास्ट करने से क्या होगा, फ्लक्स चेंज होता जाएगा। फ्लक्स चेंज होगा तो जिसकी वजह से मतलब रेट ऑफ फ्लक्स चेंज क्या, क्या होगा, ज़्यादा होगा। ज़्यादा फ्लक्स होने की वजह से ज़्यादा ईएमएफ आएगा, ज़्यादा ईएमएफ की वजह से ज़्यादा करंट आएगी और ज़्यादा करंट की वजह से जो डिफ्लेक्शन आएगा वो क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो हमें ये पूछ रहा था कि हमें लार्जर डिफ्लेक्शन चाहिए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको, इसके लिए हम क्या, क्या करेंगे, अ, coil P, P should be moved, should be moved faster. कैसे मूव करवाएँगे बेटे, फास्टर मूव करवाएँगे। क्यों मूव करवाएँगे, क्योंकि जितना फास्ट मूव करेगा उस तरी-, उसी हिसाब से उसी रेट से फ्लक्स चेंज होगा, और जितने, जिस रेट से फ्लक्स चेंज होगा उसी हिसाब से क्या आएगा, वहां पे ईएमएफ आएगा, ईएमएफ इंड्यूस्ड आएगा, ठीक है, ठीक है। तो इसमें हमें गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन ज़्यादा चाहिए था, तो ज़्यादा डिफ्लेक्शन के लिए हमने क्या किया, हमने कॉइल पी को फास्ट मूव करवाया, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसको हटा देते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, a coil Q is connected to a low, uh, low voltage bulb B, ठीक है, एक कॉइल क्यू को लो वोल्टेज बल्ब के साथ कनेक्ट कर रखा है, ठीक है, तो ये लो वोल्टेज बल्ब के साथ कनेक्ट कर रखा है, मतलब ये कम वोल्टेज पे भी जल जाएगा, ठीक है। Placed near another coil P, ठीक है, इस कॉइल पी के बगल में रखा हुआ है, as shown in the figure. Give reason to explain the following observation, ठीक है, क्या कह रहे हैं, द बल्ब, uh, लाइट्स अप, कह रहे हैं कि बल्ब क्यों जल रहा है पहला, ठीक है, पहला काम क्या कह रहा है कि बल्ब क्यों जल रहा है, तो देखो पहले तो यहाँ पे एसी सोर्स लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है बेटे, एसी सोर्स लगा हुआ है। एसी सोर्स से आएगा क्या, AC current, alternating current. Alternating current क्या होता है, ऑल्टरनेटिंग करंट अपना डायरेक्शन चेंज करता रहता है, ठीक है, हाफ साइकिल में पॉजिटिव रहता है और हाफ साइकिल में नेगेटिव रहेगा। तो जो ये एसी सोर्स है इससे ऑल्टरनेटिंग करंट आएगी, तो इसके थ्रू, इस पी, इस कॉइल के थ्रू भी क्या होगा, एसी करंट पास होगी। एसी करंट पास होगी तो क्या होगा, एसी करंट बार बार अपना डायरेक्शन चेंज करेगी। डायरेक्शन चेंज करने की वजह से ये क्या हो जाएगा, ये एक मैग्नेट में कन्वर्ट हो जाएगा और एसी करंट पास हो रही है तो इसका बार बार पोल्स क्या होते जाएँगे, चेंज होते जाएँगे। मतलब यहाँ कभी नॉर्थ बन जाएगा, कभी साउथ बन जाएगा, कभी साउथ बन जाएगा, कभी नॉर्थ बन जाएगा, क्योंकि करंट अपना डायरेक्शन चेंज कर रहा है। अब यहाँ पे नॉर्थ साउथ साउथ नॉर्थ बनने से क्या होगा, इसके थ्रू मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आएँगी और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसके थ्रू पास होंगी, इस वाले कॉइल के थ्रू, ठीक है, इस वाले कॉइल के थ्रू क्या होंगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पास होंगी। अब जैसे जैसे यहाँ पे पोल्स चेंज होते जाएँगे वैसे वैसे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस भी चेंज होती जाएँगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस चेंज होंगी तो इस वाले कॉइल के थ्रू भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस चेंज होंगी। अब जो ये दूसरा वाला मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसके थ्रू भी जो चेंज होंगी तो rate of change of flux क्या कहलाता है बेटे, rate of change of flux क्या कहलाता है, rate of change of flux induced EMF देता है। मतलब इसमें क्या होगा, इसके थ्रू जैसे ही फ्लक्स चेंज होगा वैसे ही क्या होगा, यहाँ पे इंड्यूस्ड ईएमएफ आएगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ की वजह से यहाँ पे करंट आएगी, करंट आएगी और ये बल्ब ग्लो करेगा। तो यही पूछ रहे हैं कि भैया ये बल्ब क्यों जल रहा है, तो उसका कारण क्या है कि जो ये, अ, प्राइमरी कॉइल है इसके थ्रू क्या हो रहा था, इसके थ्रू, अ, मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा था या फिर पोल्स चेंज हो रहे थे, तो पोल चेंज होने की वजह से, अ, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हुआ। यही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो इसकी प-, हैं वही इसके थ्रू भी पास हो रही हैं, इसके थ्रू भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पास हो रही हैं, तो इसके थ्रू भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस चेंज होंगी, इसके थ्रू भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस चेंज होंगी, तो जिसकी वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से यहाँ पे जनरेट मतलब इसके, इसके इसमें क्या डेवलप हो जाएगा, इसमें एक इंड्यूस्ड ईएमएफ डेवलप हो जाएगा, ठीक है, और इसी इंड्यूस्ड ईएमएफ की वजह से ये बल्ब ग्लो कर रहेगा। तो पहला काम तो ये था। दूसरा पार्ट क्या कह रहा है, दूसरा पार्ट कह रहा है bulb gets dimmer if the coil is moved towards left, ठीक है, कह रहे हैं कि ये जो कॉइल है अगर इसको हम दूर लेके जाएँगे तो ये बल्ब डिम क्यों होने लगेगा? तो उसका सिंपल सा रीजन है कि भैया जैसे जैसे आप कॉइल को दूर मूव करवाओगे वैसे वैसे क्या होगा, इसके थ्रू जो फ्लक्स, जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी वो क्या होती जाएँगी, कम होती जाएँगी। कम होती जाएँगी तो अल्टीमेटली जब थोड़ा और दूर पहुंचेगा तो वहाँ पे magnetic field lines almost almost zero के बराबर हो जाएँगी, और जीरो के बराबर होने की वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स नहीं होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स नहीं होगा तो चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स नहीं होगा, चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स भी नहीं होगा तो वहाँ पे ईएमएफ क्या हो जाएगा, जीरो। तो क्या कह रहे हैं कि bulb gets dimmer if the coil Q is moved towards left. क्यों? Because, because on moving left, on moving left magnetic field, magnetic field या मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीजेस, मैग्नेटिक फील्ड या फिर मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीजेस, ठीक है। तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या हो जाएगा बेटे, डिक्रीज हो जाएगा। इस वजह से जो बल्ब है, अच्छा, डिक्रीज होने की वजह से ईएमएफ जो आएगा वो कम आएगा, ईएमएफ की वैल्यू कम हो जाएगी, कम हो जाएगी तो ये डिम होने लगेगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, a rectangular loop and a circular coil are moving out of the uniform magnetic field, ठीक है। तो क्या है, एक रेक्टेंगुलर लूप है, ठीक है, और एक सर्कुलर लूप है, दोनों के दोनों मैग्नेटिक फील्ड से बाहर आ रहे हैं टू अ फ्री रीजन, मतलब ऐसे वाले रीजन में आ रहे हैं जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइन, मतलब ये तो इस तरफ मूव करवाया जा रहा है, ये तो इस तरफ मूव करवाया जा रहा है, दोनों की वेलोसिटी कितनी है, वी है, इसकी वेलोसिटी भी वी है और इसकी वेलोसिटी भी वी है। Explain which loop do you expect the induced EMF to be constant during the passage over this region, uh, sorry, uh, during the passage out of the field region. अच्छा, रीजन की स्पेलिंग गलत है, यहाँ पे मिस्टेक है। The magnetic field is normal to the loop. देखो क्या कह रहा है कि हमारे पास दो लूप हैं, एक है रेक्टेंगुलर लूप और एक है सर्कुलर लूप। तो रेक्टेंगुलर लूप और सर्कुलर लूप को जैसे जैसे हम मैग्नेटिक फील्ड से बाहर लेके आ रहे हैं, तो पूछ रहे हैं दोनों में से इंड्यूस ईएमएफ कांस्टेंट, ठीक है। तो मतलब दोनों में क्या होगा कि ईएमएफ कांस्टेंट होगा कि नहीं होगा, कि या ज़्यादा होगा कम होगा, किसमें होगा, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है। तो फ्लक्स आपने पढ़ा है, फ्लक्स क्या होता है, फ्लक्स पढ़ा हुआ है बी ए कॉस थीटा, तो थीटा की वैल्यू तो जीरो है, ठीक है। तो बी ए, ईएमएफ क्या होता है, minus D phi by D T, ऐसे ही होता है ना, D phi by D T. E is equals to D, इसकी लग-, जगह लिख लेते हैं B A by D T. अब E is equals to A को बाहर निकाल, अ, बी को बाहर निकाल लेते हैं क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे तो कांस्टेंट है। अब बचा क्या, D A by D T. अब देखो क्या होगा, ये है rate of change of area, ये क्या है बेटा, rate of change of area, rate of change of area, ठीक है। D A by D T क्या है, rate of change of area. अब देखो क्या होगा, अब जितना इसका एरिया पहले है, बाद में मतलब आगे शिफ्ट होगा तो क्या होगा, इसका एरिया में कुछ चेंज होगा, ठीक है। अब जितना एरिया इसका अभी है, बाद में जब ये आगे शिफ्ट होगा तो इसके एरिया में भी सेम चेंज होगा। ध्यान रखना, ए एरिया दोनों का जो एरिया होगा वो सेम रेट से चेंज हो रहा होगा। क्या हो रहा होगा, एरिया जो होगा वो सेम रेट से चेंज हो रहा होगा, मतलब D A by D T की वैल्यू इसके लिए भी और इसके लिए भी, दोनों के लिए D A by D T की वैल्यू सेम होगी। अब जब दोनों के लिए rate of change of area same है, मैग्नेटिक फील्ड सेम है, तो ई एम एफ इसमें जो होगा दोनों में इंड्यूस वो कैसा होगा, सेम होगा, ठीक है। तो दोनों में ई एम एफ क्या होगा, सेम होगा। क्यों सेम होगा, क्योंकि यहाँ पर rate of change of area क्या है, सेम है, और मैग्नेटिक फील्ड तो सेम था ही, ठीक है, तो ई एम एफ भी यहाँ पे सेम हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, इसको हटा देते हैं बच्चों। कह रहे हैं क्वेश्चन में consider an induced magnetic field, कह रहे हैं considered an induced magnetic field due to changing electric field, ठीक है, and an induced electric field due to changing magnetic field, ठीक है, which one is more easily observed, justify your answer. देखो क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, change in, in change in electric field की वजह से क्या आ रहा है, मैग्नेटिक फील्ड। दूसरा है change in magnetic field, change in magnetic field की वजह से क्या आ रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड। तो क्या है कि अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड को चेंज करते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड आता है, मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड आता है। तो दोनों में ज़्यादा आसानी से कौन ऑब्जर्व किया जाता है, पूछ रहे हैं कि दोनों में से ज़्यादा आसानी से कौन ऑब्जर्व किया जाएगा, तो हम बोलेंगे कि भैया ज़्यादा आसानी से हम किसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, ज़्यादा आसानी से इसको, कि चेंज इन मैग्नेटिक फील्ड की वजह से क्या मिलता है, इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। आपने पढ़ा था लॉ कि भैया अगर हमारे पास कॉइल है, ठीक है, और इसके पास में हम नॉर्थ पोल को लेके आते हैं, साउथ पोल को लेके आते हैं, इस तरीके से जिस हिसाब से चेंज हो, यहाँ पे हमने गैल्वेनोमीटर लगा रखा है, क्या लगा रखा है यहाँ पे? गैल्वेनोमीटर। तो जिस हिसाब से, जिस रेट से यहाँ पे हम इसको चेंज करते जाएँगे, जिस रेट से मूव करते जाएँगे, तो यहाँ पे क्या होगा, करंट आएगी। तो ये वाली चीज़ ऑब्जर्व करनी आसान है। अच्छा, अगर वहीं पे अगर हम इस कॉइल को ऐसे मूव करवा देते हैं, ऐसे जैसे जनरेटर में घूम रही कॉइल घूम रही, तो वहाँ पे भी क्या आएगी, वहाँ पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी। अब एरिया को अगर हम बढ़ा दें, घटा दें, आपने फ्लक्स पढ़ा ना, फ्लक्स इज इक्वल्स टू क्या होता है, बी ए कॉस थीटा, ऐसे तो पढ़ा। तो अगर हम इन तीनों में से कुछ भी चेंज करते हैं, मैग्नेटिक फ्लक्स फील्ड को चेंज करते हैं, जैसे हम इसको दूर लेके जा रहे थे, पास लेके आ रहे थे, एरिया को बढ़ा दें घटा दें, तब भी हमें फ्लक्स पर मिल जाएगा। थीटा, अगर हम कॉइल को इस तरीके से टर्न कर दें, घुमा दें, इस तरीके से घूम रही है कॉइल, तब भी हमें क्या ऑब्जर्व करने को मिलेगा, हमें फ्लक्स ऑब्जर्व करने को मिलेगा। तो इसके कंपैरिजन में, इसके कंपैरिजन में ये वाली चीज़ आसानी से ऑब्जर्व की जा सकती है। तो क्वेश्चन में यही पूछ रहा था कि भैया कि अगर, अ, मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है due to change in electric field और इलेक्ट्रिक फील्ड आ रहा है due to change in magnetic field, तो दोनों में से ज़्यादा आसा-, आसान क्या होगा ऑब्जर्व करना। तो ध्यान रखना दोनों में से ज़्यादा आसान होगा ऑब्जर्व करना, क्या ज़्यादा आसान होगा, अ, अ, चेंज इन मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड आना, ठीक है। अच्छा, चेंज इन इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से मैग्नेटिक फील्ड करना, आ, ऑब्जर्व करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि अगर हम थोड़ा सा चेंज करेंगे किसमें, इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो मैग्नेटिक फील्ड में उस हिसाब से वेरिएशंस नहीं आते हैं। तो ये वाली चीज़ हमें थोड़ा सा ऑब्जर्व करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी और हम इजीली ऑब्जर्व भी नहीं कर पाएँगे, ठीक है। तो क्या है हमारे लिए आसान, क्या है हमारे लिए आसान है कि अगर हम मैग्नेटिक फील्ड को चेंज कराएँ और इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाए, तो ये चीज़ हमारे लिए ज़्यादा आसान है ऑब्जर्व करना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन में, a square loop of side 10 centimetre, एक स्क्वायर लूप है जिसकी साइड कितनी है, 10 centimetre, with its sides parallel to X and Y, ठीक है, एक्स और वाई के पैरेलल हैं, is moved with velocity v in the positive X direction. चलो पहले न-, वो बना लेते हैं, ये एक्सेस बना लेते हैं, ये हमने इस तरीके से एक्सेस बना ली, ठीक है। अ, इसको एक्स मान लेते हैं और इसको वाई मान लेते हैं और इसको जेड मान लेते हैं, ठीक है। तो एक स्क्वायर लूप है लूप भी बना लेते हैं भाई, थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं। चलो, एक हमने स्क्वायर लूप माना जिसकी साइड्स किसके पैरेलल हैं, एक्स और वाई के पैरेलल हैं, इस तरीके से, ठीक है। एक्स और वाई के पैरेलल हैं, एक साइड एक्स एक्सिस के पैरेलल है और एक साइड वाई एक्सिस के पैरेलल है। और साइड की वैल्यू कितनी है बेटे, साइड है 10 सेंटीमीटर, ठीक है, कितना है, 10 centimetre. Is moved with a velocity 8, uh, centimetre per second, ठीक है। तो वेलोसिटी कितनी है बेटे इसकी, 8 सेंटीमीटर पर सेकेंड की इसकी वेलोसिटी है। In the positive X direction, मतलब इसको जो मूव करवा रहे हैं इस तरीके से, अ, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में मूव करवा रहे हैं, ऐसे ये पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में इस तरफ मूव करवाया जा रहा है, ठीक है। Uh, containing a magnetic field in the positive Z direction. अच्छा, यहाँ पे क्या है बेटा, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड भी है, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड किस प्रकार का है, मैग्नेटिक फील्ड है ऐसा कुछ इस तरीके से पॉजिटिव जेड डायरेक्शन में है मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। अच्छा, आगे क्या कह रहा है क्वेश्चन में, the magnetic field is non uniform, मतलब मैग्नेटिक फील्ड क्या है बेटे, नॉन यूनिफॉर्म है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है, ठीक है। अच्छा, किस रेट से चे-, चेंज हो रहा है, has a gradient of, uh, ten to the power minus three tesla per centimetre, मतलब मैग्नेटिक फील्ड क्या कह रहा है कि change in magnetic field with respect to distance कितना है, ten to the power minus three, ये गिवन है, ठीक है, ठीक है, तो ये हो गया, ठीक है। अ, the, uh, field is non-uniform and has a gradient of 10 to the power minus 3 Tesla per centimeter along the negative x direction, ठीक है, इस तरीके से। That is, it is, uh, it increases by 10 to the power minus 3 Tesla as one move in the negative, मतलब इसकी तरफ अगर हम negative x axis की तरफ जाएँगे तो इलेक्ट्रिक मतलब मैग्नेटिक फील्ड इस रेट से इंक्रीज हो रहा है। Calculate the EMF induced. अब हमें क्या फाइंड करना है, ईएमएफ फाइंड करना है, ठीक है। अब ईएमएफ निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं जरा देखते हैं, ठीक है। ईएमएफ हमने पढ़ा। अच्छा देखो, ये मैग्नेटिक फील्ड है, इसका एरिया वेक्टर भी ऐसे ही होगा, ऐसे ही मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ है तो एरिया वेक्टर भी इधर ही होगा, दोनों मतलब ये नॉर्मल होता है ना एरिया के, ठीक है। तो दोनों के बीच में एंगल कितना है, जीरो। तो फ्लक्स क्या हो जाएगा, फ्लक्स हो जाएगा B A cos theta. Theta की वैल्यू बेटा यहाँ पे कितनी है, थीटा की वैल्यू जीरो है, तो फ्लक्स किसके बराबर आएगा, फ्लक्स किसके बराबर आएगा, बी ए के बराबर, ठीक है। आगे करते हैं, यहाँ पे फ्लक्स क्या निकाल, अ, ई एम एफ क्या होगा, minus D by D T B A, ऐसा होगा, ठीक है। अच्छा एरिया क्या है, एरिया तो कांस्टेंट है। एरिया क्या चीज़ है बेटा, एरिया तो कांस्टेंट है, तो एरिया को मैं बाहर निकाल लेता हूँ, ये negative sign, area D B by D T. अच्छा हमने यहाँ पे बी को अंदर क्यों रखा, बी को इसलिए अंदर रखा क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड क्या हो रहा है बेटा, मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है। यहाँ पे क्या चीज़ चेंज हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है। यहाँ पे एरिया चेंज नहीं हो रहा है, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है, ठीक है। अच्छा अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, ऊपर डी एक्स से और नीचे डी एक्स से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। ऊपर और नीचे डी एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर क्या होगा, E is equals to minus A, ये तो ऐसे ही रहेगा, ठीक है। इनके टर्म्स को अगर मैं चेंज कर दूँ तो ये डी एक्स को इधर लिख लेता हूँ और डी टी और डी बी को पीछे लिख लेता हूँ, ठीक है। D x by D T क्या हो जाएगा, D x by D T क्या हो जाएगा, D x by D T हो जाएगा वी माइनस ए, क्योंकि, अ, change in displacement per unit time क्या होता है, वी। अच्छा D B by D x, D B by D x, D B by D x क्या है, rate of change of magnetic field है। अब इनकी हमें क्या करनी है, वैल्यूज पुट करनी है। अच्छा यहाँ पे एक काम करेंगे, यहाँ पे नेगेटिव एक्स डायरेक्शन है तो इसका मतलब ये क्या है, इसमें ये नेगेटिव है, ठीक है। तो अब हम एक काम करते हैं, अब हम यहाँ पे डायरेक्ट वैल्यूज पुट करते हैं। तो, अ, सारे के सारे क्या हैं, सेंटीमीटर में गिवन है, ठीक है, और ये भी सेंटीमीटर में गिवन है, ठीक है। चलो इसको इसमें भी कन्वर्ट कर लेंगे तो नो प्रॉब्लम, नहीं आएगा। चलो तो साइड कितना, एरिया कितना हो जाएगा, एरिया हो जाएगा टेन इंटू टेन, मतलब टेन इंटू टेन, और मीटर में निकालने के लिए हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे, इसको भी हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो zero point zero one metre square क्या जाएगा। अच्छा वेलोसिटी कितनी है, एट सेंटीमीटर, तो एट सेंटीमीटर को डिवाइड कर देंगे हंड्रेड से, कितना हो जाएगा, zero point zero, zero point zero eight metre per second, ठीक है। अच्छा D B by D x भी सेंटीमीटर में गिवन है, तो D B by D x upon में सेंटीमीटर में है, तो अपॉन में सेंटीमीटर में है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मीटर में निकालने के लिए ऊपर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना तो पड़ेगा, तो ten power minus three into hundred ऊपर मल्टीप्लाई करना पड़ा। क्यों मल्टीप्लाई करना पड़ा, क्योंकि अपॉन में सेंटीमीटर था, तो ये हो जाएगा, अ, टेस्ला पर मीटर, ठीक है। तो ये हो जाएगा कितना, जीरो पॉइंट वन, ठीक है। तो सारी वैल्यूज पुट करते हैं, क्या मिलेगा हमें, सारी वैल्यूज पुट करो। एरिया कितना है, 0.1, ठीक है। वेलोसिटी कितनी है, 0.08। D B by D X कितना है, माइनस में था तो माइनस को मैंने डायरेक्ट यूज़ कर लिया, वो माइनस ने इस बाहर वाले माइनस को कैंसिल आउट कर दिया, तो 0.1। तो सॉल्व करते हैं तो ई की वैल्यू क्या मिलेगी, 8, टेन टू द पावर कितनी हो गई, दो यहाँ से, दो यहाँ से, एक यहाँ से, माइनस फाइव वोल्ट, ठीक है। तो ई एम एफ की वैल्यू कितनी आ गई बेटे, आ, eight into ten power minus five volt, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है a rectangular conducting loop of length L, ठीक है। एक रेक्टेंगुलर लूप है जिसकी कितनी एंड ब्रेथ कितनी है, बी, ठीक है। तो देखो हमारे पास एक रेक्टेंगुलर लूप है जिसकी लेंथ एल है और ब्रेथ कितनी है, बी है। तो लेंथ एल है और ब्रेथ बी है। As shown, uh, enters a uniform magnetic field, ये एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में एंटर कर रहा है। As shown the loop is moving at constant speed v, ठीक है। जो ये लूप है एक कांस्टेंट स्पीड v से एंटर कर रहा है। At t is equals to 0 it is it just enters, मतलब जब टाइम, uh, ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया उस समय ये जस्ट एंटर ही कर रहा था, उस समय क्या कर रहा था, ये जस्ट एंटर कर रहा था। Sketch the following graph for the time interval t is equals to 0 से लेके टू थ्री एल बाई वी, अच्छा ये यहाँ पे मिस्टेक से लिखा हुआ थ्री एल बाई वी तक, ठीक है। अब हमें ग्राफ बनाना है फ्लक्स, टाइम और इंड्यूस्ड और टाइम इंड्यूस्ड, uh, ई एम एफ और टाइम के बीच में, पावर और टाइम के बीच में, आर क्या है यहाँ पे मैं रेजिस्टेंस गिवन है, ठीक है। तो चलो पहला काम करेंगे हम, पहला काम करते हैं हम यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स और टाइम के बीच का ग्राफ बनाना, ठीक है। अब जरा ध्यान से सुनो, ये, अ, लूप था इस तरीके से यहाँ पे, ठीक है। ये यहाँ से अंदर एंटर करेगा, ये पूरा का पूरा इस तरीके से वी वेलोसिटी से एंटर करेगा। तो पहले हम ये देख लेते हैं कि ये किस वेलोसिटी से, मतलब ये, अ, यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में कितना टाइम लिया। तो लेंथ कितना था एल, किस स्पीड से चल रहा है वी से, तो टाइम देख लेते हैं। तो t is equals to, एक मिनट, v is equals to क्या होता है, v is equals to होता है बेटे लेंथ अपॉन टाइम, तो टाइम इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा एल बाई वी। मतलब जो ये पूरा का पूरा लूप है इसको यहाँ से इसमें अंदर एंटर होने में, मतलब इसको पूरा अंदर हो-, एंटर होने में इतना टाइम लगा, ठीक है। अब ये क्या करेगा, अब ये कुछ देर तक यहीं पे रहेगा, इसी मैग्नेटिक फील्ड में रहेगा, उसके बाद फाइनली ये क्या करेगा, इस तरीके से बाहर होने लगेगा, इस तरीके से बाहर होने लगेगा ऐसे, ठीक है। तो पहले जैसे ये एंटर कर रहा था, पहले जैसे ही ये इसमें एंटर कर रहा था तो इसका मैग्नेट जस्ट जैसे ही एंटर कर रहा था तो मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज होने लगा। फिर क्या होने लगा, फिर, अ, थोड़ा देर तक कांस्टेंट रहा। अब ये देख लेते हैं कि कांस्टेंट कितनी देर तक रहा। अगर ये यहाँ से यहाँ तक एल था तो आगे वाले ये जो डिस्टेंस है ये भी तो एल है, इसमें टाइम कितना लगेगा, इसमें भी टाइम लगेगा, ये वाले में भी टाइम कितना लगेगा, एल बाई वी ही लगेगा। इसमें भी टाइम कितना लगा, जब यहाँ से यहाँ पहुँचने में भी टाइम कितना लगा उसको, इस वाले पार्ट में भी एल बाई वी का ही टाइम लगेगा। अब इसके बाद यहाँ से बाहर निकल गया वो, क्या होने लगा, यहाँ से वो बाहर निकल गया, ठीक है। अब हमें क्या फाइंड करना है, इसमें फ्लक्स और उसके बीच का ग्राफ बनाना है। किसके बीच का बेटे, फ्लक्स और इसके बीच का ग्राफ बनाना है। अब देखो क्या है, तो चलो बनाते हैं, ये यहाँ पे हम बना देते हैं फ्लक्स का, एक मिनट, ठीक है, ये यहाँ हम प्लॉट करेंगे फ्लक्स, यहाँ पे क्या प्लॉट करेंगे, फ्लक्स, ठीक है, और यहाँ हम प्लॉट करेंगे टाइम, ठीक है। तो जरा ध्यान से देख, ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे आप इसे, क्या कह रहा है। देखो जैसे ही ये मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करने लगता है तो धीरे धीरे फ्लक्स क्या होने लगता है, इंक्रीज करने लगता है। क्या होने लगता है, इंक्रीज। अब वो पूरा कितना टाइम में एंटर कर रहा है, ये यहाँ से लेके पूरा धीरे धीरे फ्लक्स इंक्रीज करता जा रहा है, यहाँ तक पहुँच गया। अच्छा इसमें कितना टाइम लगा बेटे, यहाँ से लेके यहाँ तक पहुँचने में टाइम लगा है इसको, ये वाला टाइम है कितना, एल बाई वी का टाइम है, एल बाई वी का टाइम है। तो ये वाला पार्ट है जिसमें वो एंटर कर चुका है, जिसमें यहाँ तक फ्लक्स इंक्रीज होने लगा था। अब यहाँ से यहाँ तक आने में, मतलब ये जो बचा, ये वाला जो पार्ट है जो मैंने रेड वाला बना रखा है, इसमें जो आने में, इसमें क्या हो रहा था, फ्लक्स कांस्टेंट हो रहा था, तो इतने पार्ट में क्या था, फ्लक्स कांस्टेंट रहेगा, तो ये वाले पार्ट में फ्लक्स क्या रहता है, कांस्टेंट। कब तक, यहाँ तक कितना टाइम तक पहुँचा, देखो एल बाई वी तो टाइम ये हो गया था, एल बाई वी ये टाइम हो गया था, तो ये वाला टाइम कौन सा हो गया, ये वाला टाइम हो गया एल बाई वी, और ये एल बाई वी टोटल हो गया two L by V. Total कितना टाइम हो गया, टू एल बाई वी, मतलब टू एल बाई वी तक इस पॉइंट तक वो पहुँच गया। क्या हो गया बेटे, टू एल बाई वी तक वो इस पॉइंट तक पहुँच चुका है। अरे ये गड़बड़ हो गया, थोड़ा सा बना लेते हैं, बड़ा एक्सेस थोड़ा बड़ी बना देता हूँ और ज़रूरत है, ठीक है। हाँ, अब देखिए तो ये वाला टाइम है टू एल बाई वी। देखो एल बाई वी जो स्टार्टिंग में टाइम लिया उसने, वो पूरे के पूरे रेक्टेंगुलर लूप में एंटर होने में टाइम लिया। अब एल जो आगे का जो एल बाई वी टाइम है वो उतनी देर तक इस वाले पार्ट में रहा, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक पहुँच गया, यहाँ से चलना स्टार्ट हुआ था और इतने पार्ट में जो ये रेड वाला बना रखा है यहाँ तक पहुँच गया। यहाँ तक पहुँचने में टोटल टाइम कितना हो गया, स्टार्टिंग से तो टू एल बाई वी का टाइम लगा, लेकिन अगर इस वाले एंड से पूछें तो एल बाई वी का टाइम लगा और स्टार्टिंग से टू एल बाई वी का। अब यहाँ पर अब ये क्या होगा, इस मैग्नेटिक फील्ड से बाहर आएगा, धीरे धीरे मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, और जब तक ये पूरा बाहर ना निकल जाए तो इसको बाहर निकलने में टाइम कितना लगेगा, यहाँ से इसको भी बाहर निकलने में टाइम लगेगा एल बाई वी का टाइम लगेगा, तो मतलब एल बाई वी का टाइम ये हो गया, ये, ये हो गया थ्री एल बाई वी। तो हमें ऐसे ही बनाना था, इसका मैग्नेटिक फ्लक्स और टाइम के बीच में ग्राफ बनाना था। तो क्या था कि जैसे ही वो मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता है तो मैग्नेटिक फ्लक्स धीरे धीरे एंटर, अ, बढ़ने लगता है, बढ़ता है और एक कांस्टेंट रेट से बढ़ता हुआ चला जाता है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है, कुछ देर तक मैग्नेटिक फ्लक्स कांस्टेंट रहता है, उसके बाद जैसे मैग्नेटिक फील्ड से बाहर आने लगता है तो मैग्नेटिक फ्लक्स घटने लग जाता है, ठीक है। तो ये तो हमने ए पार्ट का बना लिया, अब बी पार्ट का बनाते हैं। बी पार्ट का, बी पार्ट का बनाना आसान है, इस तरीके का पहला भी बना लिया हमने एक ग्राफ। देखो फ्लक्स क्या होता है बेटा, नहीं ईएमएफ क्या होता है, minus D phi by D T. क्या होता है, D phi by D T होता है फ्लक्स। इसमें क्या है, कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, नेगेटिव है, तो कांस्टेंट है नेगेटिव है, तो कैसे ड्रॉ करेंगे, इस तरीके से, ये हो गया माइनस ई। फिर इस वाले पार्ट में फ्लक्स चेंज ही नहीं हो रहा तो ईएमएफ जीरो हो जाएगा। अब इस वाले पार्ट में क्या होगा, इस वाले पार्ट में, अ, ये फ्लक्स घट रहा है, तो फ्लक्स घट रहा है, नेगेटिव साइन है, तो वैल्यू तो कांस्टेंट आ जाएगी, लेकिन फ्लक्स घट रहा है, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये हो गया ये वाला पार्ट, इसमें फ्लक्स क्या हो चुका है, ये सॉरी ईएमएफ क्या हो गया इस वाले पार्ट में पॉजिटिव। अच्छा जरा इनके, अ, टाइम को अगर मैं मेंशन करूँ तो ये जीरो टाइम था, ये कित-, ये कौन सा था, ये था एल बाई वी का टाइम था, और ये कौन सा, अ, एल बाई वी का टाइम था, ये कौन सा टाइम था, ये था टू एल बाई वी का, और ये वाला टाइम हो गया कितना, थ्री एल बाई वी का टाइम हो गया, ठीक है। तो हमें E M F, induce E M F और टाइम के बीच में हमें ग्राफ मिल गया, ठीक है। नेक्स्ट क्या था, नेक्स्ट था कि पावर और टाइम के बीच का ग्राफ बनाना है। किस किस के बीच का ग्राफ बनाना है? पावर और टाइम के बीच का ग्राफ बनाना है। अब पावर और टाइम के बीच का ग्राफ कैसे बनेगा? चलो देखो इधर देखो, पावर और टाइम के बीच का ग्राफ कैसे बनेगा। देखो पावर का फॉर्मूला क्या होता है? पावर का फॉर्मूला होता है बेटा, पावर का फॉर्मूला होता है वी स्क्वायर बाई आर। क्या होता है पावर का formula? V square by R. V is the potential difference और यहाँ पे ई वही है, ठीक है। अब हमें पावर और टाइम के बीच का ग्राफ बनाना है, तो पावर और टाइम के बीच का ग्राफ कैसे बनेगा? तो ये तो पावर हो गया, इधर हमने पावर बना लिया और इधर हम टाइम बना लेंगे, ठीक है। अच्छा, ज-, ये हो गया एल बाई वी, ये हो गया टू एल बाई वी, ठीक है, और ये हो गया थ्री एल बाई वी। अब देखो क्या है, ये नेगेटिव था लेकिन स्क्वायर होके क्या बन जाएगा, स्क्वायर होके वो पॉजिटिव बन जाएगा, ठीक है। था तो कैसा था, तो नेगेटिव, लेकिन स्क्वायर बन के पॉजिटिव हो जाएगा, तो पावर क्या हो जाएगा इस वाले टाइम पीरियड में ना, ठीक है। इस वाले में तो ईएमएफ है ही नहीं, तो पावर ईएमएफ की वैल्यू जीरो जाएगी, ठीक है, तो पी की वैल्यू भी जीरो जाएगी। अच्छा, इस वाले पार्ट में पा-, ईएमएफ पॉजिटिव है, तो ये वाला भी क्या हो जाएगा, इस वाले पार्ट में पॉजिटिव हो जाएगा। ये हो गया पावर और टाइम के बीच का ग्राफ, ठीक है, ठीक है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन में, और rectangular conductor M N P Q, uh, with a movable arm, मतलब ये एम एन, ये जो एम एन है, ये जो एम एन है ये मूव कर सकता है, ये वाला पार्ट, ये इस तरह, ये वाला पार्ट मूव कर सकता है। इसका रेजिस्टेंस कितना है, आर है। Is kept in a uniform magnetic field, इसको कहाँ रखा गया, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा गया। The resistance of arm M Q, M Q और क्यू पी और पी एन आर नेग्लिजिबल, मतलब ये एम एन क्यू पी और एन पी का जो रेजिस्टेंस है वो नेग्लिजिबल है बाकियों का। ऑब्टेन द एक्सप्रेशन फॉर, क्या है बनाना है, induced, uh, current induced in the loop, current induced in the loop का फाइंड करना है, और power required to move the arm, ठीक है, अब पावर की जरूरत है, ठीक है। तो पहले चीज क्या करनी है हमें, यहाँ पे हमें फाइंड करना है इंड्यूस्ड करंट। तो ठीक है, तो चलो आप ध्यान से सुनो, इंड्यूस्ड करंट ये वाला पार्ट कर रहे हैं। इंड्यूस्ड करंट क्या होगा, इंड्यूस्ड करंट होगा इंड्यूस्ड ईएमएफ अपॉन रेजिस्टेंस। तो पहले मुझे इंड्यूस्ड ईएमएफ निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या हो जाएगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ हो जाएगा minus D phi by D T. क्या है, D phi by D T. What is phi, phi is the magnetic flux. Phi क्या चीज है बच्चों, फाई है बेटा मैग्नेटिक फ्लक्स, ठीक है। तो फ्लक्स क्या होता है, फ्लक्स होता है बी ए, कितना हो रहा है, बी ए होता है। अब मान लेते हैं कि ये जो ये है, ये जो, अ, वायर है वो यहाँ पहुँच गया, इतने मान लेते हैं कि इतनी जगह पे पहुँच गया, ठीक है। और ये इसने लेंथ जो कवर करी है वो डी एक्स लेंथ कवर करी, और जो एरिया चेंज इन एरिया है वो ये है, ये है चेंज इन एरिया, ठीक है। लेंथ कितनी कवर करी है, डी एक्स, और चेंज इन एरिया कितना है, इतना। तो जब हम फ्लक्स चेंज निकालेंगे, क्या निकालेंगे, चेंज इन फ्लक्स निकालेंगे, तो चेंज इन फ्लक्स क्या करेंगे, क्या करेंगे, area and magnetic field into change in area, ऐसे तो करेंगे ना, ना magnetic flux into change in area. अब, अ, sorry magnetic field into change in area. अब यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड क्या है बच्चों, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड है कांस्टेंट, इस जगह पे मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है, बी क्या है कांस्टेंट, लेकिन एरिया चेंज हो रहा है। कितना चेंज हुआ एरिया, एरिया चेंज हुआ एल इंटू डी एक्स। तो डेल्टा फाई की वैल्यू क्या मिलेगी बच्चों, बच्चों हमें, बी एल डी एक्स, कितना होगा, बी एल डी एक्स, ठीक है। चेंज इन एरिया कितना हो जाएगा, लेंथ, इसका लेंथ तो एल था, इसका लेंथ कितना था, एल था, ले, और कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, डी एक्स डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो चेंज इन एरिया कितना हो जाएगा, इतना ही तो एरिया चेंज होगा, तो एरिया चेंज कितना होगा, एल इंटू डी एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे रख लेते हैं ई की जगह पे, ई इज इक्वल्स टू यहाँ पे d phi, del d phi मतलब डेल फाई, नेगेटिव तो है ही, और यहाँ पे चेंज इन इसकी वैल्यू आ गई L D X upon D T. D X upon D T क्या होता है, D X upon D T, change in displacement per unit time क्या होता है, velocity. E is equals to जाएगा माइनस एल इंटू बी। ये आ गया आपका इंड्यूस्ड ई एम एफ। क्या आ गया बेटे, इंड्यूस्ड ई एम एफ। अब इंड्यूस्ड ई एम एफ आएगा तो करंट क्या आएगा, करंट आएगा ई अपॉन आर, मतलब B L V upon R, ये हो जाएगा करंट, ठीक है। अब इसका डायरेक्शन देखेंगे तो डायरेक्शन क्या होगा, देखो जैसे जैसे एरिया बढ़ता जाएगा क्या होगा, एरिया बढ़ता जाएगा, तो एरिया बढ़ेगा तो क्या होगा, फ्लक्स बढ़ता जाएगा, ठीक है। और, अ, ये कहता है Lenz's Law कहता है कि भैया यहाँ पे जो साइन आना चाहिए वो इस तरीके का आना चाहिए, मतलब यहाँ पे जो करंट आएगी वो इस तरीके की आएगी जो उसको अपोज करेगा जिसने उसे प्रोड्यूस किया था, मतलब एरिया बढ़ता जा रहा है, ठीक है। अभी अगर यहाँ ध्यान से सुनो, ध्यान से देखो कि इस तरीके से आ रहा है इनटू द पेपर, क्या आ रहा है, इनटू द पेपर, इस तरीके से मान लेते हैं कि इस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे आ रही हैं, ठीक है, ऐसे आ रही हैं, ठीक। और ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस मान लेते हैं नॉर्थ पोल से आ रही हैं और नॉर्थ पोल से इस तरीके से पेपर के अंदर की तरफ एंटर कर रही हैं। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो, अ, इंड्यूस ईएमएफ आएगा वो इस तरीके का आना चाहिए जो क्या करे, उसको अपोज करे। तो यहाँ पे जो पेपर है उस पे मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस तरीके से आ रही। अब इसको अपोज करने के लिए एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस तरीके से बनानी पड़ेगी, मतलब यहाँ पे हमें क्या जनरेट करना पड़ेगा, north pole. North pole generate होगा तो अगर नॉर्थ पोल जनरेट होगा तो नॉर्थ पोल के टाइम पे जो करंट आती है वो कैसी आती है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे जो करंट आएगी वो कैसी आएगी, यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आएगी। कैसे आएगी बेटे, इस तरीके से anti clockwise, anti clockwise direction में, क्योंकि अगर वहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट आ गई तो वहाँ पे बन जाएगा आपका नॉर्थ पोल। नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस तरफ आएँगी और यहाँ से जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस तरफ आ रही होंगी और वो उधर से जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस तरीके से आएँगे तो वो एक दूसरे को कैंसिल आउट करेंगे, ठीक है। अच्छा, अगला वाला पार्ट क्या कह रहा है, अगला वाला पार्ट कह रहा है पावर। क्या फाइंड करने को कह रहा है, power required to move the arm, ठीक है। कितने पावर की जरूरत है, अ, इस आर्म को मूव करने के लिए, ठीक है। तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, पावर के बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं, उनमें से हम कौन सा फॉर्मूला लगाएँगे बेटे, ठीक है। देखो पावर के कितने फॉर्मूले पढ़ते हैं, वी स्क्वायर बाई आर ये भी पढ़ते हैं, तो V square by R direct ये रख लेते हैं। करंट और रेजिस्टेंस के टर्म्स में भी होता है, पोटेंशियल और करंट के टर्म्स में भी होता है, तो मैं डायरेक्टली यही वाला रख लेता हूँ। तो पावर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, वी, ए, ई, वी स्क्वायर मतलब बी का स्क्वायर एल का square, V is the velocity का स्क्वायर अपॉन आर, ये हो जाएगा पावर, ठीक है। तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, वी स्क्वायर बाई आर का होता है, ठीक है। चलो आगे करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the horizontal straight metallic rod of length 4 centimetre, ठीक है, 4 मीटर सॉरी, हमारे पास एक मेटेलिक रॉड है जिसकी लेंथ है 4 मीटर की। कितनी है लेंथ, 4 मीटर, लेंथ है 4 metre, is held at some height above the, uh, surface of the earth. What is full, what is full in it? अच्छा, मिसप्रिंट है। In east west direction, if it is allowed to fall from the rest, ठीक है, कह रहे हैं कि इस तरीके से, अ, ऐसे बना लेते हैं, ये हो गया नॉर्थ साउथ, नहीं ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया ईस्ट और इधर हो गया वेस्ट, बस उल्टा लिख दिया क्या, ये उल्टा लिख दिया, इधर हो गया वेस्ट और इधर हो गया ईस्ट, ठीक है। अब कह रहे हैं कि हम यहाँ पे एक कंडक्टर है जो कि कैसा रखा हुआ है बेटे, वो हॉरिजॉन्टली रखा हुआ है, अ, ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में, इस, इस तरीके से ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में रखा हुआ है, इस तरीके से, ठीक है, ऐसे रखा हुआ है, ठीक है। अब कह रहे हैं if it is allowed to fall from rest, मतलब इसको फॉल हो रहा है, ये गिर रहा है यहाँ से इस तरीके से नीचे की तरफ गिर रहा, Uh, EMF induced in the rod 2 second, कितने टाइम में, टी टाइम के बाद, मतलब टाइम की वैल्यू कितनी गिवन है, 2 सेकेंड के बाद कितना ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा, ठीक है, ठीक है, तो कितना ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा, और हमें यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की horizontal component of magnetic field given है 0.3 into ten to the power minus four, that is minus four और minus five, let me check it, that is minus five, zero point three into ten power minus five weber per metre square, ठीक है। हमें क्या फाइंड करना है, हमें फाइंड करना है ईएमएफ। अब जरा ध्यान से सुनो, आपने पढ़ा है कि ईएमएफ इज इक्वल्स टू अगर कोई रॉड मूव करती है तो कितनी आती है, बी वी एल आता है। हमारे पास बी है, हाँ जी है, ठीक है, एल रॉड की लंबाई है, हाँ जी है, लेकिन हमारे पास वेलोसिटी नहीं है। तो पहले क्या काम करेंगे हम, पहले वेलोसिटी फाइंड करेंगे। अब जो ये बॉडी है, ये जो रॉड है, इसको फ्री फॉल करवाया जा रहा है, तो इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, v is equals to U plus A T, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी फ्री फॉल करवाया जाए तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी है इसकी, 0, ठीक है। ग्रेविटी, अ, मतलब ए की जगह क्या लिखना है हमने, जी लिखना है, यहाँ पे हम ग्रेविटी को 10 ले लेते हैं, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। टाइम गिवन है हमा-, हमारे पास कितना, 2, तो v is equals to 0 plus 10 into 2, that is 20 metre पर सेकेंड। कितना होता है, 20 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो v की वैल्यू कितनी हो गई है, 20 मीटर पर सेकेंड। तो ईएमएफ क्या हो जाएगा, EMF is equals to B, अ, जो कि था 0.3 into ten to the power minus four, V, V कितना है 20, and L, what is L, L is 4, ठीक है, एल कितना है 4, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करना है, सिंप्लीफाई पॉइंट हटाएँगे, नीचे एक 10 लग जाएगा, 10 से ये 0 काट लेंगे तो हो जाएगा कितना, 12 इंटू टू, ट्वेंटी फोर, तो कितना हो जाएगा 24 into ten to the power minus four volt, ठीक है। तो पहले पार्ट का आंसर कितना हो गया, 24 into ten to power minus four volt हो गया, ठीक है। अगला पार्ट क्या कह रहा है, polarity of the EMF induce, ठीक है। तो पोलैरिटी के लिए पूछते हैं, पोलैरिटी क्या होगी। देखो यहाँ से फ्री फॉल करवाया जा रहा है इस तरीके से, ठीक है। तो नीचे की तरफ मोशन हो रहा है, मोशन किस तरफ है, नीचे की तरफ। मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन नॉर्थ से साउथ की तरफ ऐसे, ठीक है, इस तरीके से नॉर्थ से साउथ की तरफ, ठीक है, ठीक। तो right hand thumb rule use करेंगे, तो नॉर्थ से साउथ की तरफ मोशन नीचे की तरफ, ठीक है, क्या हो रहा है, नॉर्थ से साउथ की तरफ जा रहा है। इसको ऐसे बना लेते हैं, ये इधर नॉर्थ पोल है, इधर साउथ पोल है, ठीक है। तो नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ मैग्नेटिक फील्ड, मोशन किस तरफ हो रहा है इसका, नीचे की तरफ हो रहा है। करंट का डायरेक्शन क्या रहा है, ठीक है। तो इस साइड से इधर आ रहा है, और एक मिनट, ये जो था ये इस तरफ से नीचे जा रहा है, मोशन नीचे। अच्छा, तो एक मिनट, यहाँ पे ये गड़बड़ कर दिया है, गड़बड़ ऐसा हो गया कि यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ऐसा होगा, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन मतलब वैल्यू तो सेम है, वैल्यू तो ठीक है, लेकिन खाली हमने यहाँ पर डायरेक्शन गलत मार्क कर दिया मैग्नेटिक फील्ड का। मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन यहाँ पे क्या आएगा, ऐसा आएगा, नॉर्थ से, साउथ से नॉर्थ की तरफ आएगा। किधर आएगा बेटे, साउथ से ऐसे नॉर्थ की तरफ, ठीक है। हाँ, तो साउथ से नॉर्थ की तरफ है, नीचे की तरफ मूव कर रहा है इस तरीके से, ठीक है। तो करंट कहाँ से आ रही है, करंट आ रही है, current is from west to east. कहाँ से आ रही है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ आ रही है करंट, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा था, the end of the rod which is at higher potential. तो किस पॉइंट, किस, आ, कौन सा पोटेंशियल हायर पे होगा, मतलब कौन सा एंड हायर पोटेंशियल पे होगा। देखो करंट जा रही है वेस्ट से ईस्ट की तरफ, ठीक है, इंड्यूस्ड करंट जा रही है वेस्ट से ईस्ट की तरफ, तो इंड्यूस्ड करंट वेस्ट से ईस्ट की तरफ जा रही है, तो इसका मतलब ई क्या है, हायर पोटेंशियल पे, E is at higher potential, E is at higher potential, higher potential, ठीक है। क्यों? क्योंकि करंट कहाँ से कहाँ जा रही है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ जा रही है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास, when a conducting loop of resistance 10 ohm, एक कंडक्टिंग लूप है जिसका रेजिस्टेंस कितना है, जिसका रेजिस्टेंस है बेटा 10 ओम, 10 ओम, ठीक है। एरिया कितना गिवन है उसका, एरिया है ten to the power minus, ten to power मतलब सॉरी टेन सेंटीमीटर स्क्वायर, इसका मतलब हो गया ten into ten to the power minus four metre square, इसका मतलब ten to the power minus three metre square is remove from the magnetic field, ठीक है। तो कह रहे हैं कि इस लूप को मैग्नेटिक फील्ड से रिमूव किया जा रहा है, ठीक है। The variation of induced current with time, ठीक है, मतलब जो लूप है मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है उसे मैग्नेटिक फील्ड से हटा रहे हैं, तो जैसे ही हटा रहे हैं तो उसमें जो करंट आ रही है वो चेंज होती जा रही है, इंड्यूस्ड करंट चेंज हो रही है टाइम के हिसाब से, तो उसका ग्राफ कुछ ऐसा बन रहा है। Find the total charge, total charge निकालना है, तो पहला काम क्या है, टोटल चार्ज निकालना। देखो ये है हमारे पास आईटी ग्राफ, क्या है बेटे, आईटी ग्राफ। तो याद रखेंगे आप कि आईटी ग्राफ का जो स्लोप होता है वो चार्ज देता है। क्या देता है बेटे, आईटी ग्राफ का स्लोप क्या देता है, सॉरी एरिया क्या देता है, चार्ज। मतलब अगर मैं ये एरिया फाइंड कर दूं, ये एरिया फाइंड कर लूं, ये एरिया, तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा सिंपली चार्ज मिलेगा, ठीक है। तो एरिया निकालते हैं, ये साइड कितनी है, ये साइड है 1, ये साइड कितनी है, ये साइड है 0.4, ठीक है, तो चार्ज इज इक्वल्स टू क्या होगा, half into base into height. ठीक है, हाफ बेस कितना है, वन है, हाइट कितनी है, जीरो पॉइंट फोर है। कितना हो रहा है, इसको सॉल्व करेंगे, zero point four divided by two, zero point two ohm. तो क्यू की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटे, जीरो पॉइंट टू ओम हो जाएगी। ठीक है, तो चार्ज मिल गया जीरो पॉइंट टू ओम। अब सेकंड पार्ट में क्या कह रहा है, मैग्नेटिक फ्लक्स फाइंड करना है। क्या फाइंड करने को कह रहा है, मैग्नेटिक फ्लक्स फाइंड करने को कह रहा है। अच्छा, मैग्नेटिक फ्लक्स को कैसे निकालते हैं, अब सुनो। आपने पढ़ा ई इज इक्वल्स टू क्या होता है, D phi by D T. क्या पढ़ा आपने, E is equals to D phi by D T. और टी की वैल्यू हमारे पास आई थिंक वन सेकेंड गिवन है ना, हम्म, हम्म, ठीक है। अच्छा, ई की जगह क्या लिख सकते हैं हम, ई की जगह लिख देते हैं I R D I by D T. ठीक है, डी टी को यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं, डी टी को इधर मल्टीप्लाई कर देंगे, I D T into R is equals to, sorry ये डी क्यू है, डी क्यू नहीं सॉरी डी फाई है, D phi is equals to D phi. ठीक है, I D Q, I D T क्या होता है, क्यू, तो ये हो जाएगा Q R is equals to D phi. Q हमारे पास है, आर भी गिवन है, डी फाई। डी फाई कैसे निकालेंगे, डी फाई क्या होता है, change in flux. Change in flux क्या हो जाएगा बेटे, चेंज इन फ्लक्स हो जाएगा, ये बाहर पे नेगेटिव साइन होगा तो यहाँ पे भी नेगेटिव साइन होगा, यहाँ पे भी नेगेटिव साइन होगा, तो चेंज इन फ्लक्स क्या होगा, minus phi two minus phi one is equals to Q R. अच्छा, बाद वाला फ्लक्स, क्योंकि जब वो मैग्नेटिक फील्ड से बाहर हो जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड से बाहर होने पे फ्लक्स की वैल्यू कितनी जाएगी, जीरो, तो फ्लक्स टू कितना जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस माइनस, ये हो जाएगा माइनस जीरो माइनस, और ये कितना था, फ्लक्स निकालना है phi one is equals to Q कितना है, जीरो पॉइंट टू, आर कितना है, टेन है, सॉल्व करेंगे तो टू वेबर आ जाएगा, क्या जाएगा, टू, फ्लक्स कितना जाएगा, टू वेबर। ठीक है, अगला क्या पूछा है हमें, मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करने को क्या रहा है। थर्ड पार्ट में क्या पूछा है बेटा, मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करना। अब मैग्नेटिक फील्ड कैसे फाइंड करेंगे, तो फ्लक्स की वैल्यू हमें कितनी मिल चुकी है बच्चों, फ्लक्स की वैल्यू बेटा हमें मिल गई है टू, तो फ्लक्स इज इक्वल्स टू क्या होता है, बी ए ना, मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करना है तो फाई अपॉन ए हो जाएगा। फाई कितना है, टू है, ए कितना है, टेन टू पावर माइनस थ्री है। ठीक है, तो मल्टीप्लाई करेंगे ten to power minus three से, मतलब सॉरी डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, two into ten to the power three टेस्ला। ठीक है, तो इस वाले क्वेश्चन में मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कितनी आई बेटे, two into ten to power three tesla. और चार्ज कितना आ रहा था, जीरो पॉइंट टू ओम, और फ्लक्स कितना आ रहा था, टू। ठीक है, तो बच्चों आज के इस वीडियो में हम इतने ही क्वेश्चंस करेंगे, इसके आगे के वीडियो में करेंगे इसके आगे के क्वेश्चंस। ठीक है, तब तक बने रहिए Jwalpa Coaching Classes के साथ। ओके बच्चों, बाय बाय।